Aam Admi Party के तमाम बड़े नेता किसी न किसी मामले में जांच में घिरे हुए हैं। राजनीति में आने के 10 साल बाद ही आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता सलाखों के पीछे जा चुके हैं। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal के खिलाफ भी ED जांच कर रही है। अब आम आदमी पार्टी के एक और नेता सवालों के घेरे में है। अब सांसद Raghav Chadha के द्वारा भी की गई संसद के राज्यसभा में बदजुबानी उनके लिए मुसीबत बनती जा रही है। आम आदमी पार्टी के नेता जो राजनीति में आने के बाद से ही बतौलेबाजी करते आए हैं, उसने पूरी आम आदमी पार्टी को ही अलग अलग करके फंसा दिया है। आम आदमी पार्टी के संयोजक से लेकर नेता तक सभी अलग अलग कारणों से लगातार कोर्ट पर्यटन कर रहे हैं, तो कोई कहीं किसी जांच समिति के सामने पेश हो रहा है। आम आदमी पार्टी आई थी ये कहते हुए कि हम आएंगे तो सत्ता में परिवर्तन ला देंगे, हम आएंगे तो जी राजनीति से भ्रष्टाचार को खत्म कर देंगे। लेकिन हुआ क्या, कोई अपने लिए 45 करोड़ का महल बनवा रहा था तो कोई डेस्टिनेशन वेडिंग कर रहा था। अब सब हो जाने के बाद ये लोग जांच से होकर गुजर रहे हैं। Raghav Chadha संसद की विशेषाधिकार समिति के सामने पेश हुए। क्या कुछ हुआ वहां पर, चलिए बताते हैं आपको। आम आदमी पार्टी सांसद Raghav Chadha राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति के सामने पेश हुए हैं। उन्होंने सार्वजनिक तौर पर की गई अपनी टिप्पणियों पर अपना पक्ष रखा। इन बयानों को लेकर वो विशेषाधिकार हनन की शिकायत का सामना कर रहे हैं। माना जा रहा है Raghav Chadha ने पैनल के समक्ष माफी मांगी है। Raghav Chadha ने सदस्यों से कहा कि इस मामले को लेकर उन्होंने राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ से भी मुलाकात की थी। सूत्रों ने बताया कि चड्ढा संसद भवन परिसर में हुई बैठक के दौरान पैनल के सामने पेश हुए। समाचार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक आम आदमी पार्टी सांसद Raghav Chadha मंगलवार को राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति के समक्ष पेश हुए। इस दौरान उन्होंने सार्वजनिक रूप से की गई उन टिप्पणियों पर अपना पक्ष रखा जिसके लिए उनके खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत की गई है। आपको बता दें, राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति आम आदमी पार्टी नेता Raghav Chadha सहित कुछ सांसदों के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत की जांच कर रही है। समिति Sanjay Singh और डेरेक ओब्रायन के खिलाफ शिकायतों की भी जांच कर रही है। शीर्ष अदालत ने चड्ढा से कहा है कि वो प्रवर समिति के मुद्दे पर राज्यसभा के सभापति धनखड़ से बिना शर्त माफी मांगे और उम्मीद जताएं कि धनखड़ इस मामले पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करेंगे। सूत्रों ने बताया कि समिति ने चड्ढा से 7 नवंबर तक रिपोर्ट मांगी है। चड्ढा और सिंह दोनों फिलहाल सदन से निलंबित हैं। चड्ढा 11 अगस्त से निलंबित हैं क्योंकि कुछ सांसदों, जिनमें से अधिकांश सत्तारूढ़ भाजपा के हैं, ने उन पर उनकी समिति के बिना एक प्रस्ताव में उनके नाम जोड़ने का आरोप लगाया था। प्रस्ताव में विवादास्पद दिल्ली सेवा विधेयक की जांच के लिए प्रवर समिति के गठन की मांग की गई थी। समिति की बैठक आम आदमी पार्टी नेता द्वारा उनके निलंबन के खिलाफ दायर मामले में उच्चतम न्यायालय द्वारा कुछ टिप्पणियां दिए जाने के बाद हुई थी। सांसद Raghav Chadha क्या आप निलंबित हो जाएंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
आम आदमी पार्टी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। Kejriwal से लेकर पार्टी के कई नेताओं के खिलाफ ED और सीबीआई की कार्रवाई जारी है। दिल्ली के भीतर ऐसी शराब नीति लागू हुई जिसकी चपेट में पूरी आम आदमी पार्टी ही आ गई। आम आदमी पार्टी के पिटारे में एक ऐसा घोटाला निकला जिसके चंगुल से आम आदमी पार्टी के नेता छूट ही नहीं पा रहे हैं। Kejriwal साहब की ऐसी हालत हो गई है कि आगे कुआं और पीछे खाई। जो जेल में है उन्हें जमानत मिल नहीं पा रही और नए लोगों के ऊपर जांच की आंच लगातार बढ़ रही है। Kejriwal के वाचाल नेता Sanjay Singh की भी तकलीफ कम होने का नाम ही नहीं ले रही। कैसे बताते हैं आपको। दिल्ली शराब नीति केस में गिरफ्तार आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh जेल से बाहर आने के लिए हर संभव कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन उनकी दाल नहीं गल पा रही। Sanjay Singh और आम आदमी पार्टी के नेता ये दावा कर रहे हैं कि वो निर्दोष हैं, लेकिन कोर्ट को उनकी बातों पर यकीन ही नहीं हो रहा। Sanjay Singh की जमानत याचिका पर राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई हुई। आम आदमी पार्टी नेता को एक बार फिर जमानत नहीं मिली। उन्होंने कोर्ट में 24 नवंबर को जमानत याचिका लगाई थी। कोर्ट ने इस मामले में ED को नोटिस जारी किया है। अब 6 दिसंबर को अगली सुनवाई होगी। कोर्ट ने ED को उस दिन जवाब दाखिल करने के निर्देश दिए हैं। आम आदमी पार्टी सांसद बीते छप्पन दिनों से हिरासत में हैं। ED ने उन्हें 4 अक्टूबर को अरेस्ट किया था। Sanjay Singh 4 अक्टूबर तक जुडिशियल कस्टडी में हैं। 24 नवंबर को उन्हें कोर्ट में पेश किया गया था, जहां स्पेशल जज एम के नागपाल ने उनकी जुडिशियल कस्टडी 4 दिसंबर तक के लिए बढ़ा दी थी। इससे पहले संजय को 10 नवंबर को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया था, जहां उनकी कस्टडी 24 नवंबर तक बढ़ाई गई थी। दिल्ली शराब घोटाला केस में इसी साल जनवरी में ED ने अपनी चार्जशीट में Sanjay Singh का नाम जोड़ा था। इसको लेकर Sanjay Singh ने काफी हंगामा भी मचाया था। दरअसल मई में Sanjay Singh ने दावा किया था कि ED ने उनका नाम गलती से जोड़ दिया है। ED ने इस पर जवाब दिया कि हमारी चार्जशीट में Sanjay Singh का नाम चार जगह लिखा गया है, इनमें से तीन जगह नाम सही लिखा गया है, सिर्फ एक जगह टाइपिंग की गलती है। जिसके बाद ED ने Sanjay Singh को मीडिया में बयानबाजी न करने की सलाह भी दी थी, क्योंकि मामला कोर्ट में लंबित है। ED की चार्जशीट में Sanjay Singh पर बयासी लाख रुपए का चंदा लेने का जिक्र है। इसको लेकर ही ED बुधवार को उनके घर पहुंची और उनसे पूछताछ कर रही है। दिल्ली शराब नीति केस में ED की दूसरी सप्लीमेंट्री चार्जशीट 2 मई को जारी की गई थी, जिसमें आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद Raghav Chadha का नाम भी सामने आया था। हालांकि उन्हें आरोपी नहीं बनाया गया था।
आपने एक कहावत जरूर सुनी होगी कि चोर चोर मौसेरा भाई। ऐसा अब लग रहा है कि यह कहावत विपक्षी एकता के राजनीतिक दलों पर बिल्कुल गलत साबित हो रही है। Loksabha चुनाव 2024 में PM Modi को रोकने के लिए विपक्षी दलों ने एक गठबंधन तैयार किया और नाम रखा गया इंडिया। लेकिन ऐसा लग रहा है कि राजनीतिक स्वार्थों से घिरा हमारा विपक्ष ही अपने घटक दलों को ही बर्दाश्त नहीं कर पा रहा।
विपक्षी एकता में ऐसा जूतम पैजार मचा हुआ है कि कोई भी दल एक दूसरे को फूटी आंख नहीं देख पा रहा। दिल्ली से लेकर यूपी और बंगाल से लेकर केरल तक विपक्षी दल एक दूसरे की लगातार खिलाफत कर रहे हैं। इस बीच में भाजपा शायद एकदम खुश है कि हम इसका पूरा राजनीतिक फायदा उठाने वाले हैं। भाजपा उठाएगी भी और जनता को समझाएगी भी कि कैसे विपक्षी एकता में फूट है जो आपस में एकजुट नहीं है, वह आपके हित को और देश को कैसे बेहतर बना पाएंगे। तमाम ऊहापोहों में फंसे विपक्ष में एक फिर से एक बार नई तकरार शुरू हो गई। इस बार सपा और Congress में जंग छिड़ गई। आखिर क्या है नई वजह, आइए आपको बताते हैं। सपा Congress की लड़ाई अब खुलकर सामने आती हुई दिखाई दे रही है। एक और Loksabha चुनाव 2024 है तो दूसरी ओर मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ चुनाव अपने अंतिम दौर में है। ऐसे में सपा Congress के नेताओं में जुबानी जंग और तेज हो गई। सपा के राष्ट्रीय सचिव एवं प्रवक्ता राजीव रॉय ने Congress पर जमकर हमला बोला तो वहीं Congress नेता ने भी पलटवार किया। सपा प्रवक्ता ने पूर्व अध्यक्ष Rahul गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे को मेंशन करते हुए एक्स पर एक पोस्ट लिखा, जिसमें कहा गया है कि क्या आपके प्रवक्ता को इतना नहीं पता कि समाजवादी थाली में छेद नहीं करते हैं। यही नहीं, उन्होंने आगे कहा कि BJP को रोकने के लिए सपा ने कई बार अपनी थाली का खाना निकाल कर Congress को दिया है। 2009 में यूपीए सरकार के समर्थन में लेकर 2017 के चुनाव में गठबंधन में Congress को दी 106 सीटों का जिक्र राजीव राय ने कर दिया। कहा कि ऐसा नहीं होता तो 2009 में ही आपकी सरकार गिर गई होती। 106 सीटें देने का खामियाजा हम झेले हैं। सपा प्रवक्ता के एक्स पर पोस्ट करने के बाद Congress ने भी हमला किया। यूथ Congress यूपी ईस्ट के प्रवक्ता धर्मेंद्र कुमार ने कहा कि ज्ञान तो आप Congress को दे रहे हैं, लेकिन आपका अहंकार खुद ही इंडिया गठबंधन की जड़ें खोदने में जुटा है। यही नहीं, उन्होंने 2009 चुनाव में Congress के अकेले 21 सीटें जीतने का जिक्र किया और कहा कि आज आप भी 5 पर हैं। साथ ही एहसान जतना छोड़ना चाहिए। कहा कि सपा के दम पर Congress 2 सीटें जीतती है तो सपा भी 5 ही सीटें जीत पा रही है। Congress और सपा में जिस तरह की जंग छिड़ गई है वह कहीं ना कहीं विपक्षी एकता को भी डुबा देगा और उसी ही कीचड़ में कमल का फूल खिलेगा।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।